नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज की इस बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत हम कर रहे हैं, जी हां, देश के युवाओं से। देश के युवाओं का आज सपना टूटता चला जा रहा है। देश के युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही है मोदी सरकार। इतने वर्षों के बाद सेना में भर्ती निकाली गई है और वो भी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर। ये बताता है कि सरकार की मंशा है कि किसी भी तरह से देश को पूरी तरह बर्बाद कर दिया जाए। और ये भी कहा जा रहा है कि चार साल का जो ये स्कीम रखी है, ये देश के जवानों के लिए नहीं है, ये आर्मी के हिसाब से नहीं है, ये उन बड़े बिजनेसमैन के हिसाब से है जिनको आगे सिक्योरिटी प्रदान की जानी चाहिए। जी हाँ, देश के वो बड़े उद्योगपति जिनका मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा। तो सीधे-सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि सरकार को इस वक्त देश की चिंता नहीं है, देश के उद्योगपतियों की बहुत ज़्यादा चिंता सताती नजर आ रही है। तो फिलहाल मौजूदा समय के अंदर देखा जा रहा है कि मोदी सरकार जो काम कर रही है, देश का युवा उससे खुश नहीं है। सड़कों पर प्रदर्शन किया जा रहा है और कांग्रेस ये कह रही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी माताजी का जन्मदिन मना रहे हैं। उन्होंने अभी हाल ही में सेलिब्रेट किया, गुजरात में रैली कर रहे हैं, हिमाचल में रैली कर रहे हैं, इस टनल का उस टनल का उद्घाटन कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक भी ट्वीट नहीं सामने आता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं वो देश के युवा को खतरे में देखकर, उनके भविष्य को खतरे में देखकर एक भी बयान नहीं देते हैं। वो देश के युवाओं को ये मैसेज नहीं देते हैं कि सड़कों पर इस तरह से प्रदर्शन ना करें। सीधे-सीधे तौर पर हम देख रहे हैं कि देश में युवा मरता है तो मरने दें, देश में अगर आग लगती है तो आग लगने दें, देश में ट्रेनें जल रही हैं तो जलने दें, देश की संपत्ति जल रही है तो जलने दें, सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सरकार नहीं बोलेगी, ना पहले बोलती थी, ना आज बोलती है, ना आगे बोलेगी। और ऐसे में अगर बात करें, यही सत्ता पक्ष के लोग जब विपक्ष में बैठा करते थे तो मनमोहन सिंह का मजाक उड़ाते थे, उन्हें मौनी बाबा के नाम से बुलाया जाता था। लेकिन वही मौनी बाबा थे जिन्होंने सत्तर साल, जी हाँ सत्तर साल, अगर देखिए मैं वही बात करूँ, ये वही मौनी बाबा हैं जिन्होंने कांग्रेस के शासनकाल में कांग्रेस की अर्थ, कांग्रेस को भी संभाला और देश की अर्थव्यवस्था को संभाला। यानी कि प्रधानमंत्री रहते हुए मनमोहन सिंह ने जिस तरह देश को संभाला था, देश को बनाया था, उस देश को मोदी सरकार ने पूरी तरह बर्बाद कर दिया। ऐसे में ये सवाल खड़ा हो रहा है कि आखिरकार लापरवाह कौन है, मनमोहन या मोदी? और ऐसे में क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं वो भी कहीं ना कहीं अपने आप को इन सब चीज़ों से कन्नी काटते नजर नहीं आ रहे। देखिए, सीधे तौर पर कांग्रेस निशाना साध रही है मोदी सरकार पर, लेकिन मोदी सरकार बात करने के लिए तैयार नहीं है। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।